नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल ultimate knowledge पर। दोस्तों, हम सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि अमेरिका इस दुनिया का सबसे शक्तिशाली और पावरफुल देश कहा जाता है, जिस कारण से अमेरिका की कानून व्यवस्था इस पूरी दुनिया में सबसे बेहतर और मजबूत मानी जाती है। लेकिन इसके साथ साथ अमेरिका के कुछ ऐसे कानून भी हैं जिन्हें सुन करके आप लोगों को बहुत हंसी आएगी और आप लोग कहेंगे कि आखिरकार कोई भी देश ऐसे अजीबोगरीब कानून कैसे बना सकता है। नंबर एक, आप में से अधिकतर लोग दिन में तो ज़रूर नहाते होंगे, लेकिन अगर आप लोगों से कहा जाए कि रात में सोने से पहले आप सभी लोगों का नहाना ज़रूरी है, तो ये बात आप में से अधिकतर लोगों को अजीब ज़रूर लगेगी। लेकिन अमेरिका के बोस्टन शहर में एक कानून है जिसके अंतर्गत रात में सोने से पहले वहाँ के नागरिकों का नहाना बहुत ज़रूरी माना जाता है। और ख़ास बात यह है कि रविवार के दिन वहाँ पर कोई भी नहीं नहा सकता और जो भी इस कानून का उल्लंघन करता है उसके लिए उसे फ़ाइन से लेकर के जेल तक जाना पड़ सकता है। लेकिन मेरे समझ में एक बात नहीं आती कि आखिरकार पुलिस इस बात की जांच कैसे करती होगी कि कौन सा व्यक्ति रात को नहाता है और कौन रात को नहीं नहाता है। नंबर दो, अमेरिका के मिनेसोटा राज्य में एक अजीबोगरीब कानून है। इस कानून के अंतर्गत कोई भी व्यक्ति वहां पर एक ही साथ मेल और फीमेल अंडर गारमेंट्स को एक ही वॉशिंग मशीन में नहीं धो सकता। ऐसा करना वहां पर गैर कानूनी माना जाता है। मैं जानता हूं कि आप लोगों को सुन करके थोड़ी सी हंसी तो ज़रूर आई होगी, लेकिन मैं इस बात को नहीं समझ पा रहा कि आखिरकार पुलिस इस बात को कैसे पता करेगी कि आखिरकार इतना बड़ा कांड किस घर की किस वॉशिंग मशीन में किया जा रहा है। नंबर तीन, अमेरिका के नवादा राज्य के यूरेका शहर में एक अजीबोगरीब कानून है। इस कानून के अंतर्गत कोई भी मूंछ वाला पुरुष किसी महिला को किस नहीं कर सकता। ये अपने आप में मूंछ वाले मर्दों के साथ बहुत बड़ी नाइंसाफी है। नंबर चार, अमेरिका के लॉस एंजलिस में एक अजीबोगरीब कानून है। इस कानून के अंतर्गत एक ही समय पर एक टब में दो बच्चे एक साथ नहीं नहा सकते, जो अपने आप में काफ़ी अजीबोगरीब है। आप सब लोग इस बात को तो जानते ही हैं कि भारत में बच्चे एक साथ नहाना सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं। नंबर पाँच, न्यूयॉर्क के बारे में तो आप सब लोग बहुत अच्छे से जानते हैं। न्यूयॉर्क में एक कानून है जिसके अंतर्गत अगर कोई भी व्यक्ति यहाँ पर छत से कूद करके आत्महत्या करने की कोशिश करता है तो उस व्यक्ति के लिए मौत की सज़ा का प्रावधान है, जिसका मतलब है अगर वो व्यक्ति आत्महत्या करने के बाद बच जाता है तो उस व्यक्ति को कानून के अनुसार मौत की सज़ा दी जाएगी, जिसका मतलब है कि एक तरफ कुआं और एक तरफ खाई।